नमस्कार, आयुर्वेदिक वरदान कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं मयंक पुरवाल। आज हम बात करने वाले हैं भारत की उस प्राचीनतम विद्या के बारे में, उस चिकित्सा पद्धति के बारे में जो बहुत अनछुई है, ज़्यादा लोगों ने उसके बारे में बात नहीं की, काम तो बहुत हुआ है लेकिन प्रचलन में नहीं है, और ये योग का एक बहुत बड़ा अंग है। हम बात कर रहे हैं mudra therapy की, मुद्रा चिकित्सा की, मुद्रा विज्ञान, अलग-अलग नामों से इसको जाना जाता है। योग के जो विद्यार्थी हैं, योग के शोधार्थी या जो योग टीचर्स हैं, वो तो इसके बारे में जानते हैं, लेकिन आम मानस को इसके बारे में बहुत ही कम पता है। और इसीलिए आज हम आपके साथ ये चर्चा कर, कर रहे हैं कि हम किस तरीके से mudra therapy के दैनिक उपयोग से अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं, अपने आप को बीमारियों से दूर रख सकते हैं, और कैसे अपनी अगर कोई बीमारी आ गई है तो उसमें जो भी आप चिकित्सा ले रहे हो, जो भी आप थेरेपी यूज कर रहे हो, चाहे वो एलोपैथी हो या कोई भी हो, उसके साथ आप मुद्रा को करके किस तरीके से अपने आप को जल्दी ठीक कर सकते हैं और स्वास्थ्य लाभ प्राप्त कर सकते हैं। mudra therapy जो है काफ़ी हज़ारों सालों से हमारे भारत में है और इसका जो प्रतिपादन किया, इसको जो इन्वेंट किया, वो हम जानते हैं कि भगवान शिव जो हैं वो हर एक तरीके की प्राकृतिक चिकित्सा, हर एक तरीके की जो होलिस्टिक थेरेपी है, जो भारत की वैदिक चिकित्सा है, उसकी जो प्रतिपादन है वो उन्होंने किया है और उन्होंने ही mudra therapy के बारे में बताया। और सबसे पहले इसका जो ज्ञान प्राप्त किया वो माता पार्वती ने किया। और माता पार्वती ने जब भगवान शिव से क्वेश्चन किया कि किस तरीके से ये mudra therapy होती है, कि आसन, प्राणायाम और मुद्रा, ये के बारे में जब वो बात कर रहे थे तो भगवान शिव ने मुद्रा के बारे में माता पार्वती को ज्ञान दिया कि किस तरीके से मुद्राएं होती हैं, क्योंकि शिव जो हैं वो नटराज हैं और नटराज का मतलब है कि आपने देखा होगा कि भारत में जितनी भी ये नृत्य परंपराएं हैं, चाहे वो साउथ में किसी तरह कथक हो, कई सारी हैं जिनमें अलग-अलग मुद्राओं का प्रयोग किया जाता है, तो वो भी स्वयं शिव ने बताई है। और ये जो mudra therapy है, हस्त मुद्रा चिकित्सा, जिसके बारे में भी बात करेंगे, ये भी उन्होंने बताया। और माता पार्वती ने जब इस ज्ञान को सीखा तो उन्होंने देवर्षि नारद, देवर्षि नारद आधुनिक युग में मानते हैं कि वो उस वक्त के एक पत्रकार थे, जो मीडिया थे, कि जो तुरंत चीज़ों को फैला देते थे, एक जगह से दूसरी जगह तक तुरंत वो बात को पहुंचा देते थे। तो उन्होंने क्या किया, ये ऋषि मुनियों के साथ, अलग-अलग जनता के साथ और सबके साथ इस चीज़ को साझा किया। तो सब शिव ने कुछ मुद्राओं के बारे में बताया और बाकी जो हमारे सुपर साइंटिस्ट थे, ऋषि मुनि जो थे, उन्होंने अलग-अलग मुद्राओं के बारे में फिर इन्वेंशन किया, डिस्कवरी की और लोगों को उनके फ़ायदे और नुकसान के बारे में बताया और किस तरीके से मुद्रा से हम अपने आप को ठीक कर सकते हैं ये बताया।
मैंने अभी नृत्य के बारे में बोला तो आप जब भी कोई नृत्यांगना देखते हो, आप कोई भी डांसर को आप देखते हो तो वो अलग अलग मुद्राओं से अपने पोस्चर बताती हैं। जैसे किसी को अगर गुस्सा दिखाना है तो वो इस तरीके से भौहें चढ़ा के इस तरीके से दिखाएंगे। और कई पहले जो नृत्य होते थे उसमें साइलेंट मोड पे ही वो केवल अपनी आँखों से, हाथों से इस तरीके के कुछ ना कुछ बना के बता देते थे, अपने मैसेज को कन्वे कर देते थे। आपने न्यूज़ देखते होगे तो कई बार मूक बधिर के लिए जो न्यूज़ आती हैं तो उसमें एक व्यक्ति तो बोल रहा होता है, लेकिन एक साथ में होता है जो अलग अलग चीज़ों को बता के हाथों से, मुंह से या कुछ भी करके वो समझाता है बात को। ये क्या है कि ये एक मुद्रा है। जैसे अभी हम बैठे हुए हैं तो ये भी एक मुद्रा है, आप खड़े हैं वो भी एक मुद्रा है। अलग अलग पोस्चर्स में रहने को हम मुद्रा के नाम से जानते हैं। लेकिन आज जो हम चिकित्सा पद्धति की बात कर रहे हैं वो होगी mudra therapy, जो इन हाथों की पांच उंगलियों में जो जीवनी शक्ति ईश्वर ने प्रदान की है, हम उसके बारे में बात करेंगे। देखिए, ये जो हाथ हैं हमारे, ये पांच तत्व से रिलेटेड है। पांचों उंगलियों में वो पांच तत्व विद्यमान हैं जो हमारे शरीर को चलाते हैं। हमारा जो शरीर है वो इस पूरे ब्रह्मांड का एक छोटा प्रतिरूप है। जो पंचतत्व का बैलेंस इस शरीर के साथ है वही पूरे ब्रह्मांड में है। और इनके डिसबैलेंस है, जब भी ये पंचतत्व ऊपर नीचे होते हैं, कोई कम हो गया कोई ज़्यादा हो गया, तो उससे ही परेशानियाँ उत्पन्न होती हैं। शरीर में हम उनको व्याधियों के नाम से जानते हैं। रोग हो गए, चाहे वो बीपी हो, डायबिटीज़ हो, माइग्रेन हो, हेडेक हो, गैस है, एसिडिटी है, लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, किडनी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, चाहे वो कोई सी भी प्रॉब्लम है, वो इन पंच तत्वों के डिसबैलेंस से होती हैं। और अगर ये बैलेंस में रहते हैं, हमारे जो शरीर का नेचर है वो है बैलेंस में लगातार बने रहना। हमारा जो शरीर है, जब भी कोई प्रॉब्लम आती है, कोई भी पंचतत्व ऊपर नीचे होता है, ख़राब होता है, डिसबैलेंस में जाता है, तो ये तुरंत उसको ठीक करने में लग जाता है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम शरीर को ठीक करने का टाइम ही नहीं देते हैं। हमारा जो रूटीन है, देर से हम सो रहे हैं, सुबह जल्द उठ रहे हैं, खाने का कोई समय नहीं है, और लगातार तला भुना ऐसी चीज़ें खाते हैं जिसकी वजह से ये पंचतत्व लगातार डिसबैलेंस होते रहते हैं, लगातार ख़राब होते रहते हैं। इसी तरीके से जो डिसबैलेंस से शरीर में दिक्कतें आती हैं, ऐसे इस ब्रह्मांड में कभी सुनामी आ रहा है, कभी बाढ़ आ रही है, एटमॉस्फेयर का ऐसा चेंज हो रहा है, पर्यावरण में इतने बदलाव आ रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है और ग्लोबली लेवल पे एटमॉस्फेयर चेंज हो रहा है। ऐसे मौसम हो रहे हैं जो कभी भी नहीं ऐसे पहले देखे गए। गर्मी के मौसम में बरसात हो रही है लगातार। इस तरीके के जो डिसबैलेंस है, इसको आम लोग, जनता या जो भी बुद्धिजीवी हैं अभी सीरियसली नहीं ले रहे हैं। लेकिन जो पर्यावरण में जो चेंज आ रहा है वो सबसे ज़्यादा ड्रास्टिक है, सबसे ज़्यादा भयंकर होने वाला है आने वाले समय के लिए। लोगों लगातार हम कई महामारी देख चुके हैं, अभी रिसेंटली कोरोना महामारी से हम लोग गुजरे हैं, लेकिन इसको लेके कोई सीरियसनेस नहीं आ रही है। इसको लेके कोई भी ये नहीं सोच रहा कि ये क्या आ रहा है और इसका निदान क्या है।
आज करोड़ों रुपए के हॉस्पिटल बनते जा रहे हैं, जो भारत का जो चिकित्सा हेल्थ से रिलेटेड जो बजट है वो भी करोड़ों का है। लेकिन क्या हो रहा है कि जितने हॉस्पिटल खुल रहे हैं उतने बीमार बढ़ रहे हैं, क्योंकि इसकी वजह क्या है, इसका रू जो रूट कॉज है वो है लाइफस्टाइल, वो है खाने पीने में बदलाव, रहन सहन के तरीके में बदलाव और उन चीज़ों को फॉलो ना करना जिसके लिए नेचर ने हमें बनाया है, जो हमारा शरीर है जिस प्रकृति का है उस प्रकृति के हिसाब से नहीं चलना। व्यक्ति जब पैदा होता है तभी से वो एक अंधी दौड़ में शामिल हो जाता है। वो अंधी दौड़ क्या है कि लगातार अपने आप को बढ़िया बनाना, कंपटीशन हो जाता है कि हमें बड़े घर में रहना है, बड़ी चीज़ें करनी है, ऐसी चीज़ों के बारे में लगातार भागते रहते हैं। और उसके ऊपर से इस कंपटीशन की वजह से, इस स्टैंडर्ड स्टेटस जो समाज आज का विकृत समाज बन गया है, उसकी वजह से क्या होता है कि एक मानसिक तनाव उत्पन्न होता है। डिप्रेशन की है, सुसाइड टेंडेंसी है, बीपी है, स्ट्रेस की वजह से डायबिटीज़ हो जाती है, मोटापा बढ़ने लगता है, शरीर में तमाम दूसरी दिक्कतें आती हैं। और वो क्यों आती हैं? जब आपने एक स्ट्रेस लेना स्टार्ट किया और साइकोलॉजिकली रूप से आपके शरीर में तमाम वो दिक्कतें पैदा होने लगती हैं जो आपको आगे जाके दवाइयों के सहारे फिर ज़िंदा रहना पड़ता है और धीरे धीरे करके आप ऑपरेशंस और इस तरीके की नौबत आ जाती है। लेकिन अगर हम इस चीज़ को शुरू में ही समझ लें, अगर हम ये समझ लें कि जो पहला सर दर्द हो रहा है वो क्यों हो रहा है, पहली बार अगर हमें गैस बनी तो वो क्यों बनी है, अगर हमें सुबह उठते ही छींकें आ रही हैं तो ये क्यों आ रही हैं, अगर हमारा रात को हम सोते हैं सुबह जल्दी उठ रहे हैं और फिर भी हम थकान से भरे हुए हैं, अगर लेथार्जिकनेस है, आलस आ रहा है तो क्यों आ रहा है, अगर आप इन सब चीज़ों का ध्यान रखोगे तो आप अपने बहुत बड़े खर्चों से बच जाओगे। ज़िंदगी भर आप पैसे कमाते हैं फिर आप दवाइयों पर उनको खर्च करते हैं, तो ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा है। अगर आप काम करिए, पैसे कमाइए और उसको एंजॉय करिए तो तो एक लाइफ है, लेकिन अगर आप बीमारियों पे पैसा खर्च कर रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है। आज हम जिस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं वो एक ऐसी है जो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, आपके साथ हमेशा है और आप कहीं पे भी कैसे भी करके अपने आप को किसी भी वक्त सुरक्षित कर सकते हैं, किसी भी वक्त अपने आप को ठीक कर सकते हैं। इस मुद्रा चिकित्सा में ये खासियत है कि इसकी जो मुद्राएं हैं जिनके बारे में अभी बात करेंगे वो कभी भी करी जा सकती हैं, किसी भी वक्त करी जा सकती हैं, किसी भी कंडीशन में, किसी भी पोजीशन में करी जा सकती हैं। उनके अलग-अलग पोजीशन में और सही तरीके से करने के फ़ायदे अलग हैं। लेकिन अगर आप इमरजेंसी में और आपके पास समय कम है, जैसे कई सारे लोग हैं कि जिनके पास आसन का, योग का, प्राणायाम का वक्त ही नहीं है, तो वो इन mudra therapy की सहायता ले सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपने अगर आसन करने का समय है तो उसे छोड़ के मुद्रा करने लग गए। आप अपने लाइफस्टाइल को मैनेज कर सकते हैं, आप अपनी ज़िंदगी को मैनेज कर सकते हैं कि कैसे आप इन सब चीज़ों को करके अपनी बीमारियों से दूर रख सकते हैं।
तो mudra therapy के बारे में हम बात करेंगे कि अपने हस्त मुद्रा को समझ लिया कि किस तरीके से क्या-क्या चीज़ों से हम करते हैं। अब इसके समय क्या हो सकते हैं। आप खाते वक्त हमें कोई मुद्रा नहीं करनी है। खाने से पाँच मिनट पहले और खाने के तुरंत बाद तक हमें कोई मुद्रा नहीं करनी। इन केस ऑफ इमरजेंसी आप वायु मुद्रा कर सकते हो और खाने से पहले पाँच मिनट पहले अगर आप सूर्य मुद्रा करते हैं और खाने के पंद्रह मिनट बाद अगर पाँच से दस मिनट के लिए सूर्य मुद्रा करते हैं तो उसके फ़ायदे बहुत हैं। वो खाना पचाने का काम करेगी। अगर आप वज्रासन में करोगे तो बहुत ज़्यादा होगा। अब ये सूर्य मुद्रा क्या है, वायु मुद्रा क्या है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे। अब ये तो हो गया खाने के बाद। इसके अलावा अगर आप चल रहे हो, आप दौड़ रहे हो, आप अगर वॉकिंग पे निकले हो, आप अपने ऑफिस में बैठे हुए हो। अब जैसे कई बार क्या होता है, जो जो ग्रस्त महिलाएँ हैं, जो हाउस वाइफ जिनको बोलते हैं, जबकि वो पूरा घर संभालती हैं, सब कुछ करती हैं, तो उनके पास क्या होता है, बीच बीच में थोड़ा सा टाइम स्पेंड आता है कि खाना बना लिया, बीच में थोड़ा सा आधे एक घंटे का समय है, तो वो समय वो अपने लिए निकाल सकती हैं, क्योंकि वो पूरे गृहस्थी की, पूरे घर की सबकी जिम्मेदारी ले रही हैं, लेकिन अपने लिए समय नहीं निकाल रही हैं। अगर वो अपने लिए थोड़ा बहुत समय निकालें, वो ये समझ लें कि कौन सी मुद्राएँ हमें करनी है। हम कुछ ऐसी मुद्राओं के बारे में भी बात करेंगे जिनको रेगुलर करने से आप बीमारियों से दूर रह सकते हो। तो अगर वो दस से पंद्रह मिनट, बीस मिनट अपने लिए निकालें, अपने उस समय का सदुपयोग करें। जैसे कि भाई आप किसी का वेट कर रहे हो, आप बैठे हुए हो, आप किसी से मिलने गए, आप उसके ऑफिस में बाहर वेट कर रहे हो, तो आप उन मुद्राओं का प्रयोग करो। आप बस में बैठे हुए हो, आप मेट्रो में हो, आप ट्रैवल में हो, हवाई जहाज़ में हो, अपनी गाड़ी से जा रहे हो, जैसे भी कर रहे हो, अगर आप मुद्राओं का प्रयोग समझ लेते हैं तो आप किसी भी वक्त पे उसको करके ठीक कर सकते हैं, क्योंकि ये हाथ आपके साथ हमेशा हैं, ये कभी आपसे छूटने वाले नहीं हैं। तो इनका प्रयोग करके आप अपने आप को ठीक कर सकते हो। तो अब हम इन मुद्राओं के बारे में बात करेंगे। अब ये मुद्राएं आप चलते फिरते कर सकते हो, बैठ के कर सकते हो, कैसे भी कर सकते हो, लेकिन इसका फ़ायदा सबसे ज़्यादा कब होता है? इसका फ़ायदा सबसे ज़्यादा तब होता है जब आप पद्मासन में या सुखासन, पद्मासन मतलब आलती पालती मार के आप एक पैर के ऊपर दूसरे पैर कर लो, या सुखासन का मतलब होता है आलती पालती मार के बैठ जाएं। आप वज्रासन में बैठ के करें, तब अगर आप ये करते हो और इसके साथ अगर आप लंबी गहरी सांसें रखते हो, डीप ब्रीदिंग करते हो, तो इन मुद्राओं के इफेक्ट बहुत ज़्यादा हैं। इसके अलावा अगर आप पिरामिड का प्रयोग करके, पिरामिड के साथ इन मुद्राओं का प्रयोग करते हो तो इनके रिजल्ट जल्दी आते हैं। कहने का मतलब है कि अगर आप पिरामिड की शक्ति का भी प्रयोग करने लगे इन मुद्राओं के साथ, तो जो काम देर में होने वाला है उसके समय जो सीमा है वो कम हो जाती है और इन मुद्राओं के असर जो है वो जल्दी आते हैं। तो इस तरीके से आप इन मुद्राओं का प्रयोग कर सकते हो। अब इसका समय क्या होना चाहिए? इसका समय आप कभी भी कर सकते हो जब आपको उसकी ज़रूरत महसूस हो। अगर किसी को एकदम से गैस एसिडिटी का अटैक हो रहा है, हार्ट अटैक हो रहा है, तो वहाँ अपान वायु मुद्रा करें, संजीवनी मुद्रा करें, उसको इमरजेंसी मुद्रा के नाम से जानते हैं, तो वो कभी भी कर सकते हो। आप खाने से पहले मैंने बताया कि सूर्य मुद्रा कर सकते हैं, खाने के पंद्रह मिनट बाद सूर्य मुद्रा कर सकते हैं, अपान मुद्रा आप कर सकते हैं, तो किसी भी समय कर सकते हैं। लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि हम ऐसे वक्त पे करें जब हम थोड़ा सा दस से पंद्रह मिनट का टाइम निकालें और मुद्रा स्टार्ट करने से पहले कम से कम नौ बार एक डीप ब्रीदिंग करें, उसके बाद मुद्रा में बैठें और मुद्रा के साथ साथ आप पॉजिटिव थॉट्स रख सकते हैं।
आप कोई ऐसा भजन या कोई साउंड साथ में चला सकते हैं जिस पे आप अपना ध्यान केंद्रित करें या अपनी सांसों पे ध्यान केंद्रित करके आप मुद्रा को कर सकते हैं। इसके अलावा पिरामिड मेडिटेशन का मैंने बताया कि पिरामिड का प्रयोग करके भी आप मुद्रा को कर सकते हैं। मुद्रा के बारे में हम बात कर रहे हैं, अभी क्या है कि कब करनी चाहिए ये हमने समझ लिया। अब इसको कितना करना है और कौन-कौन कर सकता है, कैसे कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में बात करेंगे कि देखिए जैसी ज़रूरत है उतना आपको करना चाहिए। कुछ मुद्राएं ऐसी हैं जो 45 मिनट तक की जा सकती हैं, कुछ मुद्राएं ऐसी हैं जो 10 से 15 मिनट ही करनी चाहिए और कुछ मुद्राएं ऐसी भी हैं जो 5 मिनट से ज़्यादा नहीं करनी चाहिए या जब ज़रूरत हो उनका तभी प्रयोग करना चाहिए। कुछ मुद्राएं ऐसी हैं जो जैसे आप बीमारियों में प्रयोग करेंगे जब आपको कोई ज़रूरत है, जैसे डायबिटीज़ से रिलेटेड हो गई, बीपी से रिलेटेड हो गई, माइग्रेन से रिलेटेड हो गई। लेकिन कुछ मुद्राएं ऐसी भी हैं जैसे ज्ञान मुद्रा है, प्राण मुद्रा है, अपान मुद्रा है, जिनका अगर आप रेगुलर प्रयोग करते हैं तो आपको बहुत सारी बीमारियां आएंगी ही नहीं। और हमारा जो है कि प्राकृतिक चिकित्सा ये मानती है कि prevention is better than better than cure. तो आपको क्या है कि आप बीमारियों से बचे रहें, यही एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। तो आपने क्या करना है कि इन मुद्राओं का प्रयोग आपकी ज़रूरत के हिसाब से, सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि आपकी प्रकृति क्या है, आपको कौन सी चीज़ें नुकसान करती हैं, कौन से तत्वों का जो बैलेंस है वो तेज़ी से आपके शरीर में घटता बढ़ता है, तो ये समझना है। फिर उनसे रिलेटेड मुद्राएं आपको करनी है। वो मुद्राओं का कुछ सामान्य नियम ये है कि आप चलते फिरते बैठे जैसे भी आप उनको कर रहे हो, लेकिन उनकी टाइमिंग का आपने विशेष ध्यान रखना है। जैसे सूर्य मुद्रा है तो 5 से 10 मिनट से ज़्यादा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो तेज़ी से बीपी को बढ़ा देगी, तेज़ी से ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाएगी और आपके शरीर में गर्मी एकदम से पैदा कर देगी, तो इसलिए इसका ध्यान रखना चाहिए। अपान मुद्रा है आप 45 मिनट तक कर सकते हैं। ज्ञान मुद्रा है वो आप अनलिमिटेड टाइम ज्ञान मुद्रा का प्रयोग कर सकते हैं, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा आप ज्ञान मुद्रा कर सकते हैं उतना आपको करना चाहिए। प्राण मुद्रा जो है उसका भी आप अनलिमिटेड टाइम, अनिश्चित काल तक उसका उपयोग कर सकते हैं, जितना आपको समय है। उससे क्या हो रहा है, आपकी जीवनी शक्ति बढ़ रही है, आपकी इम्यूनिटी अच्छी हो रही है, तो उसका प्रयोग आप ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हो। इसको कर कौन सकता है? इसे कोई भी कर सकता है, छोटे बच्चे भी कर सकते हैं, मीडियम एज के लोग भी कर सकते हैं और बुजुर्ग भी कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है, जिसको इसकी ज़रूरत है वो कर सकते हैं। अब कई बार ऐसा होता है कि आपको मुद्रा की ज़रूरत ज़्यादा है लेकिन आपके पास समय की कमी है, तो आप क्या कर सकते हो कि रात को सोते वक्त टेप भी लगा सकते हो। जैसे आपने ज्ञान मुद्रा है, अगर आपने टेप लगा लिया और टेप लगा के आप सो गए, सुबह आप उठे आपने टेप हटा दिया, तो आप सोते सोते भी मुद्रा का प्रयोग कर सकते हो। जो छोटे बच्चे हैं उनको हम यही बोलते हैं कि वो अपने तरह से मुद्रा नहीं कर सकते, उनका मन नहीं लग रहा है या वो बार बार भूल जा रहे हैं, तो आप क्या करो कि उनके टेप लगा के उनको सुला दो। तो उससे क्या होगा कि सोते सोते भी वो मुद्रा का प्रयोग कर लेंगे और उनको उस चीज़ का फ़ायदा होगा। चाहे वो प्राण मुद्रा है, ज्ञान मुद्रा है, वो मुद्राएं जिनको ज़्यादा से ज़्यादा करने के फ़ायदे हैं, लेकिन जिनको कम कर समय के लिए करना है तो उसको उस वक्त ऐसा नहीं करना है, उनको आपको जागते हुए ही करना चाहिए, बैठ के करना चाहिए, ध्यान के समय करना चाहिए। आप देखोगे कि ध्यान में जितने ज़्यादा लोग हैं, चाहे वो गुरु नानक जी हों, भगवान बुद्ध हों, या हमारे जितने भी देवी देवता हैं, वो सब किसी ना किसी मुद्रा में ही आपको दिखाई देंगे और ज़्यादातर लोग ज्ञान मुद्रा में आपको दिखाई देंगे। तो वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनको पता है कि इस मुद्रा का जो चलन है अगर आ जाएगा तो लोगों को बीमारियों से हम बचा पाएंगे। दूसरी चीज़ क्या है, जैसे हम लोग जानते हैं गीता के बारे में, तो भगवान कृष्ण ने गीता का जो उपदेश दिया था वो भी ज्ञान मुद्रा में ही दिया था। तो ज्ञान मुद्रा है या प्राण मुद्रा है, ये बहुत ज़्यादा प्रचलन की मुद्रा है, तो इनका आपने ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए और कोशिश ये करनी चाहिए कि आप इनको दिन के समय करें, जागते हुए करें, मेडिटेशन के अगर साथ आप कर लेते हैं या आप किसी पार्क में जाके किसी खुले स्थान पे आप करते हैं तो आपको इसके फ़ायदे बहुत ज़्यादा होंगे। और इससे क्या होगा कि आपके जो पंचतत्व हैं उनका बैलेंस बना रहेगा। अब पंचतत्व का जो डिसबैलेंस की हम बात कर रहे थे उसमें यह है कि आजकल क्या हो रहा है कि संकुचित जगह में रहने से लोग नैरो माइंडेड होते जा रहे हैं। तो अगर आप मुद्रा का प्रयोग करते हैं तो उसमें भी आपको फ़ायदा होता है, आपको अपने विचार खुल के मिलेंगे और जो पर्सनैलिटी से रिलेटेड मुद्राएं हैं, जो आपके व्यक्तित्व से रिलेटेड हैं, उनको करने से आप अपने व्यक्तित्व में भी चेंजेस देखने को मिलेंगे। आप अपने शरीर को बदल सकते हो, अपने विचारों को बदल सकते हो। अगर आपको जो तत्व बैलेंस में नहीं है उनको भी बैलेंस में लाके अपने शरीर में अचानक से होने वाले उन बदलाव को भी ठीक कर सकते हो जो छोटी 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 चीज़ों की वजह से आ जाते हैं। होता क्या है कि ज़रा सी आपने कोई बात सुन ली तो आपका कोई ना कोई तत्व डिसबैलेंस हो गया, आपने कोई बात सोच ली उससे हो गया, अचानक से कोई घटना हुई उसकी वजह से कोई बैलेंस ख़राब हो गया, या आपने ऐसा खाया कि तला वगैरह खाने से अग्नि तत्व बढ़ जाता है, अगर आपने जल का प्रयोग कम किया है, आपने रसीले चीज़ें नहीं खाई हैं, आपने सलाद का प्रयोग कम किया है, तो क्या होगा कि आपका जल तत्व कम हो जाएगा। अगर आप घरों में बंद बैठे हैं, ऑफिस में बंद बैठे हैं, अगर आप बाहर नहीं निकल रहे हो तो आपको वायु तत्व कम हो जाएगा, आकाश तत्व कम हो जाएगा। और आकाश तत्व कम होने की वजह से हमारी सुनने की शक्ति में भी फ़र्क पड़ता है, बहुत सारे दूसरे फ़र्क पड़ते हैं जो हम आगे बात करेंगे। तो आपने क्या करना है, अपने इन तत्वों को बैलेंस में रखना है, खाने पीना ठीक करके, योग प्राणायाम का उपयोग करके, आसन, कुछ एक्सरसाइज वगैरह करके। अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं तो फिर मुद्राओं का प्रयोग आप, आप सीख के कर सकते हैं, जिससे आप अपने तत्वों को बैलेंस रख सकते हैं। इसके साथ क्या है कि जो लोग हैं, चाहे वो बीमार हैं, बेड रिडन हैं, घर में काम करने वाली महिलाएं हैं या ऑफिस में जाने वाले लोग हैं, बाहर करने वाले लोग हैं, वो भी अपने काम के समय में इन मुद्राओं का प्रयोग करके अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। मुद्राओं के प्रयोग में आप एक साथ दो मुद्राओं का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको मान लो प्राण और अपान दोनों की ज़रूरत पड़ रही है तो एक हाथ से आपने प्राण कर लिया, एक हाथ से आपने अपान मुद्रा कर ली, तो होगा क्या कि दोनों के इफेक्ट आपको आने लगेंगे। फिर आपने क्या करना है, पंद्रह मिनट बाद उन दोनों को बदल देना है, दूसरे हाथ से करने लगना है। अच्छा, होता क्या है कि जब आप लेफ्ट हैंड से मुद्रा करोगे तो उसका जो प्रभाव है वो आपके राइट हैंड पे आएगा, राइट हैंड साइड के शरीर पे आएगा। अगर आप राइट हैंड से कोई मुद्रा करोगे तो उसका जो प्रभाव है वो लेफ्ट हैंड वाले शरीर पे आएगा। तो आपको जिस हिस्से से रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है तो आप ये भी कर सकते हैं कि दूसरे हाथ से मुद्रा करके, एक ही मुद्रा करके आप दूसरे शरीर का बैलेंस जो है वो बना सकते हैं।
या छोटे बच्चे हैं, बड़े बुजुर्ग हैं, तो उनको तो टेप लगाना ही बढ़िया रहता है कि उनको जो मुद्रा की ज़रूरत है उसका आप टेप लगाएं। और 45 मिनट के बाद जब आप किसी तत्व की से रिलेटेड मुद्रा कर रहे हो तो 45 मिनट में क्या होता है, वो तत्व बदल जाता है, तो आप उनको 45 मिनट तक करें। लेकिन एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि इन तत्वों की मुद्राओं के बाद तुरंत इसकी विपरीत मुद्रा नहीं करनी है। जैसे एक ही तत्व, एक ही उंगली की अगर आप ज्ञान मुद्रा कर रहे हो तो उसको दबा के फिर आपने तुरंत वायु मुद्रा नहीं करनी है। ये इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना है। अगर आपको दोनों की ज़रूरत भी पड़ रही है तो कम से कम एक घंटे का गैप रखें आप, उसके बाद ही कोई दूसरी मुद्रा करें। एक दूसरे से रिलेटेड जो मुद्राएं हैं उनको तो साथ कर सकते हैं, लेकिन विपरीत मुद्राएं जो हैं जिनको हम आगे सेशन में बताएंगे तो उनको आपने विशेष ध्यान रखना है कि एक साथ दोनों मुद्राएं विपरीत वाली नहीं करनी है और एक के बाद एक भी आपने विपरीत मुद्राएं नहीं करनी है। आपने वही मुद्राएं करनी है जो एक दूसरे के साथ हैं, एक दूसरे से रिलेटेड है। आपने जितनी भी मुद्राएं करनी है सब इन बेसिक्स नियम को ध्यान में रखते ही करनी है, क्योंकि ये जो साधारण नियम है ये बहुत ज़रूरी है, बहुत काम के हैं। अगर आप इनको ध्यान में रखते हुए करोगे तो मुद्राओं के आपको बहुत ज़्यादा फायदे होंगे। ये थी मुद्रा के बारे में एक जानकारी। अब मिलेंगे हम अगले एपिसोड में जिनमें कुछ और मुद्राओं के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।